हेलो दोस्तों welcome back to Abhinav Partap Singh vlog. Like share subscribe comment अवश्य करना। तो मैंने आपको अपना चेहरा भी दिखा दिया और अब देखिए पीछे से कैसा मामला है। लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करना। बाकी आज मैं हूँ, शाम का वक्त हो रहा है छः बजे हुए हैं पूरे और खेत में आया हूँ मैं अपने। ये जो ये घास आपको उगा हुआ दिख रहा है ना थमने के लिए फ़ोटो ले लूँ एक। तो ये अभी धीरे धीरे काटा जा रहा है। जो घास काटने वाली होती हैं, वे इसको धीरे धीरे करके खुद से काट रही हैं। मतलब ये है एक हिसाब से हमारा फ़ायदा है। अब जैसे आप देख सकते हो, इतना घास उगा हुआ है, मैं इसे धीरे धीरे करके काट रही हैं और अपना भी उनका काम चल रहा है और हमारा भी काम चल रहा है। यानी एक तीर से दो निशान। ये सारा घास ख़त्म हो जाएगा कुछ समय में, अब मैं टाइम से काट के ले जाएँगी। अभी दो चार दिन से या एक हफ़्ते से अच्छी बारिश नहीं हुई, जिससे ये सब कुछ सूख चुके हैं। एक थंबनेल की फ़ोटो मैं यहाँ से भी ले लूँ, क्योंकि चार थंबनेल की फ़ोटो थोड़ी ठीक आ जाती हैं। बाकी अगर तो मैं धान दिखाऊँ, ये धान मेरे ख्याल से अगस्त में ही कटेगी। अगस्त में कब कटे, ये इसका कुछ कहा नहीं जा सकता। और एक और बात है, वो बात ये है, अब मैं अपने कॉलेज के एडमिशन के लिए भी बिज़ी हूँ। तो इसलिए वीडियो नहीं आ रही। कल एक मैंने लास्ट वीडियो डाली थी बारह सेकंड की, शाम के टाइम, सुबह भी आई है खैर वीडियो एक, वो तो खेत के उसकी आई है। तो जो आपने वो वीडियो देखी है कि इस चीज़ का, इस चीज़ में व्यस्त हूँ, इसलिए वीडियो शाम वाले टाइम से नहीं आ रही। तो वही मामला था। मैं सारी चीज़ आपको उसकी एक लॉन्ग वीडियो बना के समझा दूँगा। काफ़ी सारी मैंने वीडियो बना भी रखी है। कुछ वीडियो अभी मैंने इस प्रकार की बना रखी जो कि यूट्यूब पे अपलोड तो हैं, लेकिन मैंने पब्लिक नहीं कर रखी। वो पब्लिक होंगी कुछ समय बाद। अब यूट्यूब, अगर इस वीडियो को यूट्यूब खुद देख रहा हो, एक मिनट की बात करना चाहता हूँ मैं तो अपना ठीक है मतलब कोई दिक्कत नहीं आती। स्टोरेज पर्पस टाइप है। मेरे पास वोडाफोन आइडिया का सिम है, जिसमें 12 से 6 रात को फ्री मिलता है। और मैं मान लीजिए अब वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो मुझे अपलोड करनी होगी तो मैं रात के टाइम ही करूँगा। आँख खुल जाती है रात के टाइम तो मिनट में वीडियो लगाओ और देन सुबह तक मिलेगी आपको अपलोड। तो ये कुछ घास हो रखा है और मैं वीडियो में अपनी स्टोरेज टाइप से इस्तेमाल करता हूँ।
कि जैसे कि मैं और मेरा एक और मैं दोबारा से बता दूं आपको, खास यूट्यूब पे वीडियो डालना, एक पैसा कमाना अलग बात है, लेकिन जो ये मैं वीडियो यूट्यूब पे बना रहा हूँ, ये बना रहा हूँ आने वाले टाइम फ्यूचर में क्या क्या चीज़ यहाँ पे बदल जाएगी। जैसे मैं अगर आपको तारीख बताऊँ आज की, तो आज है 28 जुलाई, और अब एक साल बाद या दस साल बाद यहाँ पे क्या हुआ मिले या क्या बना मिले, या यहाँ पे हमारा आना बंद हो जाए, या फिर यहाँ पे बिल्डिंगें भी बनी हो सकती हैं, एनीथिंग एल्स कुछ भी बना हो सकता है। तो आप देख सकते हो कि भाई 28 जुलाई 2023 को यहाँ पे इस वक्त खेती हो रही थी, मतलब खेती में ईख थे, धान लगी हुई थी, मौसम कुछ इस प्रकार का था, ये बुगला भी इसमें कैद हो गया। यानी वही है कि जो मतलब आपको मैं किस प्रकार समझाऊं कि एक हिसाब से जो फ्यूचर है, आने वाले टाइम में क्या होगा, और जो पास्ट में सब कुछ गुजर चुका है। अभी जो मैंने एक मिनट पहले चीज़ बोली वो सब इसमें रिकॉर्ड है, पर अब मेरा मन कर रहा है कि मैं इस वीडियो को ना डालूं। मैंने काफ़ी ज़्यादा वो बातें अपने मन की कह दी। खैर पर कोई दिक्कत नहीं, ये अपना ईख है, यही सारी मेरी मतलब मन की बात थी। अब कुछ लोग इसे देख के मेरे भाई बहन ये भी कहेंगे कि भाई तू क्या डालता रहता है। भाई मैं तो मेन अपना यूट्यूब पे वीडियो डालने का वो बता रहा हूँ। बाकी वीडियो में इतना ही। Abhinav Partap Singh vlog, like share subscribe comment जरूर करना। गिव अवे के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो में इतना ही रखते हैं। ये अपना ईख है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।